इसलाम वालेकुम उर्हमत लाहीं वाबरकातू मेरे हैं आप सब ठीक होंगे मैं भी ठीक हूं शुक्र है आल्ला का चाहा हमने इससे पहरे डिसक्स किया था सिंपल परमनेट टिशू नर्ट टुड़ेग वी अगट डिसक्स वाट इसक्स परमनेट टिशू मैंने आपको बताय है एक टिशू एक टिशू विच इस कंपोजर आफ डिफरेंट टाइपस अप साल्स का लेकिन कंपलेक्स परमनेट टिशू की सारी सेल्स जूंस अदिसेल्स किया निएकी साथ करते हैं सेल्स के शाख सेल्स करेंट करेंदीयों। परफार्म को परफार्म करने के लिए यहां पर टिशू के बीच में कॉडिनेशन होती है वीचिओ स्ञास्व सesyल के सखें आगे होता है कि अगा ऐगो फॎय होता है दू फामे एक है जैनलंग और है flowyam वे शया कर संदोन फार्म मस् talkers in two farmers सौच आज आई ज्याज वैस्ति सीथी्टिशोअ नौह ग्रॉकलाइब उने मर्युली सिले मुनि ए कथे ई। यॉर्ट इस्टिस्टियू सहोम एसजोरी टिस्टिस्टिज्टिशों में प्रापॉD कशने इस्टिए टिस्टिस्टिशा गए कि यह यॉर्टी mine में प्रफार्म करता है vascular system वो याद यहीए सिंपल इस याद हृँ किये complex permanent tissue को शुट Tissue use video मोता is different types of cell अप सेलन हों complex permanent tissue वसमस्ट शायरे cells ऐसे साख से cooperate करान cooperate करें चेहत्यम cells प्रफार्म करान अक्की specific function. इचिस टिशुबस चेज नावन complex permanent tissue. ऐसे tissue को हम कहते हैं complex permanent tissue. All the cells of a complex permanent tissue are able to coordinate with each other in order to perform a specific function. This is the definition of a complex permanent tissue. प्लाटन मस चेज नावन जाइलम बेचेज नावन फ्लोयम. First of all, we are going to discuss what is xylem and what are its properties. इसकी properties क्या है? पहले हम xylem को ही discuss करते हैं. xylem क्या है? अगर आप structurally देखोगी यह जो xylem है, xylem जो है, xylem is required for pranasport and conduction of conduction of sap. प्लाटन में sap को conductive sap मतलब water और इसके साथ dissolve होंगे in minerals. वो simply plant नमाज चो आप ते minerals गासन transport with the help of xylem. अब इसे इस मनन xylem is required for conduction of sap. इसे xylem चो xylem जो जो transport चो it is unidirectional इसमें जो transport है in materials का that is unidirectional. unidirectional का मतलब है it always occurs from downwards to upwards इस्थावन याद. xylem जो जो movement of materials चो switch downwards to upwards. वो that means it occurs only in one direction. आप the minerals यूजूरी लोकेट स्वाइलिमस इसी लिए शीर स्वाइली प्लाठी होरकुन खाचन गोथ फ्राम downwards to upwards गो डिरेक्शन चे आप कोई उसके बाद xylem जो है xylem बना हुआ है चार पार्ट्स का चार सेल्स का xylem is structurally composed of four parts ये चार पार्ट्स का बना हुआ है composed of four types of cells composed of four types of cells xylem ची शित्रक्शन लिबने वो चार पार्ट्स आपको अगो अथमा xylem tracheids होते है इसमें second one is vesselus third one is xylem parenchyma and the fourth one is xylem fibers वो जायनम ची शित्रक्शन लिबने हो four types of cell उन हो six-way types of cell उन हो shape structure are too different मकर six-way types of cell ची एक साथ की coordinate करन coordinate कर इची तिम परफारम करन आक्सो पैस फे function युश्थाव नियार वो जायनमस मच two types of cells first of all we will go for tracheids पहले हम tracheids को देखते है ये क्या होते है tracheids first of all we are going to discuss what are tracheids ये tracheids क्या होती है सबसे पहली बात जो आप याद रखोगे जुमनोसुपर्मस में वेस्टलस नहीं होती हैं वेस्टलस के बाद इनमें tracheids होते हैं जुमनोसुपर्मस युम्चत जुमनोसुपर्मस में शहिने tracheids यह वेस्टलस इनमें west lazar abs है तो इसी लिए जो भी है वो है tracheids क्या होती है tracheids सबसे पहली बाद tracheids are elongated cells इनके enders जो होते है pointed होते है इनमें protoplasm जो होता है abset होता है यह dead होते है और इनके वालस बहुत ज़्यादा ठीक होते है यह आपको दिमाग में रखना है इस तरह से यह एक tracheids है tracheids are elongated cells मगर शीम आसा pointed इनमें चाह आसा enders pointed यह वालस चाह लिगनिफाइड इनमें प्रोटोपलाजम आसा कि ही मतलब they do not possess any part of protoplasm that means they are dead cells यह आप लोगों को दिमाग में रखना है इनके वालस लिगनिफाइड होते है और enders होते है शारप यह डेड होते है इनमें शारप enders होते है lignified वालस मतलब lignin से बने हुए lignified वालस उसके बाद dead cells no protoplasm इनके पास protoplasm नहीं होता है इस आप बेसिक करेक्टिस्टी फीजिरोस आप इस ट्राइकेर्स ट्राइकेर्स चाहाँ है elongated cells इनमें मचे शारप enders हाँ है इनमें पॉइंग पॉइंट एंडस पॉइंट एंडस उसके बाद इनके पास लिगनिफाइड वालस होते हैं जो वालस होते हैं दिया हो रही हैं सोरी कंपोजट आप लेगनें यह वालस इनके इनर वालस में भी ठीक्निक्स होती है इनके इनर वालस होती है क्वेंकि इनके पास कोई सी यह अपलों को दिमाग में रख लक्र लस तु जाओंइला, क्याओन। वेसालड ही व्याइतील। देखी, местness, यह dessinal क्या होती है, यह tubular structures होती है, these are tubular structures, downstop, these are tubular structures, जेखे, पहले आपको समझ दाएंगे यह वेस्टन्स क्या होती है लांग टिवियोडर से ट्रक्टर्टर्स होते हैं यह कंपोजर्ड आफ कि स्यावर है कि वैसल है कि मैंबर्स है कि अन्यक्टिर्ट जाक लग इस ट्वियोडर से ट्रक्टर्टर्टर्टर्ट एज बई रेसल मेंबर्स पर सारा जो सित्रोच यह सारा से ट्रेक्टर्ट्र इस काड़ वैसल होता है इंड वार्स जो होते हैं शरोट बट इंक्ट्राइब देखोगी यह श्यां इत्वेन कि बद्धाइब कर वें रेरी थिक साइड वाल्स आथिक एंड या लिगनिफाइड इनके साइड वालस जो होते होते लिगनिफाइड याद छुथाओन प्रहतका व्यासल टुबूलर स्ट्रक्चर याज मैंने मस्च वारियाँ व्यासल मेंबरन हांस इम कनेक्ट शासन करेत अंड यह व्यासल हावा छासन इमान ही वालस चासन एंड यह साइड वालस चासन ठिक तेम्चासन लिगनिया फाय कि यह आ ङप लोगंको दिमाघ में रखना है इन व्यासल में अगर आप देखोगे यहैन व्यासल शुखलाण मास हभाची यूजवली गीju आ यहाम तेक्या हिड क्यों मासम प्रोटोपलासम आसन ऐना यह अगर आप इनके end walls जो होते हैं, open होते हैं, side walls ठीक होते हैं, हर कोई vessel member जो होता है, हर किसी vessel member में जो end wall होता है, वो open होता है, इनने protoplasm नहीं होता है, ये dead cells होती है, इस आप बैसेल्स हैं, having no protoplasm, these are vessels, ना थे थोड मन इस आइनम पैरन काई माख, add कर दो और यो यह दिर वह्जार रखोगी मानोकार्ट में डिफरेंट होती है इस में देखेंगे डाईकार्ट में बाहँ जो होती है डाईकार्ट मैं यह राउंड दोती है or rounded vessels, in die cards the vessels are rounded while as in monocards they are angular, angular, die cards में rounded होते हैं e monocards में angular ह blueberry vessels, और वоты से जो वूड बन जाता है गैस्ट सिंप्रीग आटाइब्ड पोरस वूड, इसको आप अलग से मैं इसको बताऊंगा वह हमारा अलग टॉपिक है इसको बताऊंगा वह हमारा अलग टॉपिक है रख लीजिए यह आपको दिमार के रखना है उसके बाद है वेसलिस में उसके बाद है इनके पास जायलम पैरंकाइमा होता है अगर आप देखो कि जायलम पैरंकाइमा ही वह सिर्ट्रक्चर है जो एक्चुली इस जायलम में होता है लिविंग सिर्ट्रक्चर जायलम पैरंग काई मार यह living है living इतना ही नहीं cells जो इसकी होती है वो own यह rounded होती है तो पैरंग काई मेटा cells are rounded और own इनके walls जो होते है वो thin होते है और बढ़े हुए होते है sylilose के यह septate भी हो सकते है और accepted पैरंग काई मेटा cells के walls accepted भी हो सकते है या accepted भी हो सकते है यह आपनों को दिमाग भी रखना है जाहिलम पैरंग काई माच्छों लिविंग से ट्रक्चर युश्थावन यार जाहिलम पैरंग काई माच्छों लिविंग से ट्रक्चर देखो रैडियल कंड़क्शन रैडियल कंड़क्शन और सैफ और यह स्टूरीज स्टूरीज यह फूर मिटीरियल उसको स्टूर करता है पार एक्जामपल अगर आप देखोंगे फैट्स को इस्टूर करता है इस रास्पांसिबल फाद स्टूरीज आफ फैट जाइलम पैरंकाइमा चीज लिविग्स रट्रक्शन इडिजिज बाद पैरंकाइमेट इस बाद पैरंकाइमेट इस चाहरो रांडेड वारस्थिन होते हैं और मुद्धा है इनका कामे रेडियल कंडेक्शन मतलब साइडस् सुनिए जाइलम पैरंकाइमा जाइलम पैरंकाइमा चीज षे शितॉर करन फूल सितार इभ करन फूलस्य जाहर यह निस जातननी लिटाहरो तार्णode स्टोर करन या अρ Еओं वहां धिशनु ठलीईनश रान है आज बале पैरंकाइमेट लिविट त्शूर् निया पैरंकाइम सबसें युट सफेरी मों खार को नहीं। सबसें आंग बार्यूम् सबसेंfer उसे मुट युटाब सबसेंऊसbut जाइलम फाइबोर साथ सिकलर काई मेटस मतलब को तिम्छे ड्याद आसन तीह वाल तिम्हें के लाइसे श्यक्तेट यह एक लाइसे एसेप्टेट मगर निम्हें लिगने फाइड वाल आसन मतलब यह प्रवाइड करना मेकनिकल सपोर्ट अधे आकर इंग्रूप यह आप जो है जाइलम फाइबोर सिकलर काई मेटस का मतलब है द्याड होते हैं लेकिन इन में एक खुसूश्यत है इनके वाल जो होते हैं वाल आर लिगनिफाइड को मतलब यह प्रवाश्य लिगनिफाइड आसन जाइलम फाइबोर से सिकलर काई मेटस मतलब तिमचे द्याड एंड इनके वाल जो होते हैं द्यार लिगनिफाइड उसके बाद यह चाहसन सब्टेट और एसेप्टेट एसेप्टेट यह उसकों जिस सिरफ तो सिरफ मेकनिकल सपोर्ट प्रवाइड कर या आइदर सप्टेट और एसेप्टेट सपोर्ट या मैकनिकल सिट रंकर नाँ देखिए प्रेमरी हमारे पास जायलम जो होता है दो फार्म में होता है एक होता है प्रेमरी जायलम दूसरा होता है सेकंडरी जायलम हुस्ट फार्मर्ड जायलम और लेटर फार्मर्ड जायलम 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 अगो प्रेमरी जायलम ज आपको सेकंड्री साइलम थे कि अमारे पास जो फ्री होता है यह बूत इंप्राइमरी जायलम क्या होता है इस मश्च मश्राइब प्रामर्म जायलम इस कामल का है रिख सबसे पहला जायलम जो एक प्लांट पर उता है अब इसमें दो पार्ट्स होते है एक होता है प्रोटोजाइलम दूसरा होता है मेटाजाइलम अब यहां से सीखना देखे प्रेमरी जाइलम वो जाइलम है जो एक प्लाट में सबसे पहले डेवलफ होता है इसके दो पार्ट्स दो सेक्शन होते है एक होता है protozylum दूसरा होता है metazylum अब इसमें भी primaryzylum में सबसे पहले जो बन जाता है that is protozylum ये है first formal primaryzylum सबसे पहला primaryzylum जो है that is protozylum and ये है later formal later formal primaryzylum वो primaryzylum अश्र जिकसम आग गो protozylum आग गो metazylum protozylum गो simply the first formal primaryzylum and metazylum गो later formal primaryzylum गो सारी खोद गोटने उस primaryzylum बाइं तेमिश बना protozylum and तैमपत उस primaryzylum बन तेमिश बना वना metazylum now एक इस प्लांट असमाज है कि यान चुता होन एक इस प्लांट असमाज चाहसन जो कंडिशन with respect to to with respect to to primaryzylum अगर आप देखोगी इस आप two types एक होता है इसमें एक सारक कंडिशन दूसरी होती है and arc कंडिशन याद चुता होन अगर इस पुछाओ सिटिमस माज चु आसन and arc and रूटस माज चु आसन x arc इस थाओन याद बहुँन सो कंडिशन क्याच्छ कुछ पच्छ एक्जिस्टिकासन सिटिमस माज इस यो primaryzylum चु आच्छ ज़र कंडिशन सिटिमस माज चु ये लबने येवा and arc and रूटस माज चु ये लबने येवा x arc देखे पहले हम बताएंगे सिटिमस माज चु आसन primaryzylum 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 जो होता in situm primaryzylum is and arc and arc क्या गो and arc मतलब गो तो एकर इमेजन and arc ये है आपके सामने रिंग मैं मानता हूं कि यहां पे ये है जायलम आपमानों ये जायलम है this is xyling see मैं मानता हूं कि ये वाला section जो है ये protozylum है protozylum simply value center येथे पर चु देख है ये तो इकर इमेजिन इथे पर इस ये center बचल साथ and arc मतलब गो अगर एके अगर हम रूट में देखेंगे यह एकसार्क होता है रूट में जो जाइलम हो, primary जाइलम होता है वो एकसार्क होता है रूट असमोच्य जो primary जाइलम आसन एकसार्क एकसार्क मतलब गो protozylemmous towards the periphery metazylemmous towards the center, ultra इसका reverse protozylemm जो होगा, यह boundary की तरफ होगा, मतलब periphery periphery मतलब गो yes towards the boundary ऐन मेटा जाइलम यश्च्छ था डुलांत बस मदश सिट मसमस प्रैमरी जाइलम उस्थ जबीर फिर्थ रैंडार क्लिश सबसे बन धाता है उसको कहते हैं प्रोटोफ्थ फ्रत्र शायव में ये चाह इला मास्फ शेर ना गाहा रॉफ ये इला म nuances सब्स्टेज दिला इन प्रैमिर करिए लॉस प्रैमिजी आमा ड्रॉक इला मस्टोर्स लॉक रॉक나리 करिघे में बॉंडरे कु시에 य। थाओन, when the primary xylem is located towards, when the proto xylem is located towards the center and metazylem is located towards the boundary, it is called andark and it is present in sitem and as well as in argans, while as when the proto xylem, when the proto xylem is located towards the periphery, while as metazylem is located towards the center, it is commonly called as x-ark यह होता है, roots में, गो sitmas मंश्य, primary xylem asan, primary xylem asan andark while as root as much primary xylem asan x-ark this is all about xylem, now tomorrow inshallah we will go for flowyam